नमस्कार राजनामा टीवी पर आपका स्वागत है मैं प्रिया आपके साथ आए देखते हैं देश उदेश की प्रमुक खबरे नियाय यात्रा बिहार पहुची आरक्षन पर यूजी सी के प्रस्ताव का मुद्दा उठाया आरेसेस भाश्पा नफरत फैला रही है राहूल गांदी ने कहा अमेरिका में भारती यूवक ने जिस बेघर को शरंड दी उसी ने हतोडे से हत्या की भारती नो सेना ने इरान के जहांच को सोमालिया के लुटेरों के कबजे से छुड़ाया अगर पी-एम नरिन मोदी एक और चुनाव जित्ते हैं तो देश में ताना शाही होगी खरगे ने कहा राम मंदिर प्रान प्रतिष्टा में गए इमाम के खिलाफ फत्वा दिल्ली से राची के बीच सोरेन हुए गुम देर रात तक तलाशती रही ईडी बुलेट ट्रेन कोरिडोर में 28 भुकंप मापी लगाए जाएंगे आतंकी संगठन सीमी पर बेन पांस साल और बढ़ाया मैक्सिको में बुल फाइटिंग पर सुप्रीम कोर्ट की रोक हटते ही उमड़ा हुजूम बिटिंग दर रीट्रेट तीन सेनाओं के बेन की 31 धुनों के साथ गंतंत्र समहरों संपन तुर्किये में चल्च में घुसे हमलावार फाइलिंग में एक की मोत आयेस नेदली जिम्मेदारी जम्मु कश्मिर के बारा मुला के गाउं में लगी आग सेना ने बुझाई बड़े नुकसान से बचाया सुडान में जमीनी विवात पर हिंसक जड़प 52 लोगों की मोत और 64 अनिग खायल आयोध्या की रेकी के मामले में सबूत जुटारी ATS खालिस्तानी आतंकी पन्नों के खिलाफ लुकाउट सर्कूलर जारी कराएगी यूपी ATS गड़कारी आज भोपाल में पंद्रा राश्टरी राजमर्क का करेंगे शीला नियास अंकाले शुर मंदिर का फरजी फेस्बुक एकाउंट बनाया अब पती चरक सामगरी पोस्ट की केस दर्च डिन्डोरी में पती ही निकला Sडीम निशा का ख़त त्यारा Sडीम ने सर्विस बुक में नॉमिनी नहीं बनाया तो पती ने माड डाला बाकी की तमाम खबरों के लिए बने रही राजनमा टीवी के साथ धन्यवाद